नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज 1 जनवरी 2024 नए साल पर Jharkhand news के सभी दर्शकों को नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। जेएसएससी ने नए साल पर Jharkhand में निकाली दो बम्पर बहाली। नए साल की पूर्व संध्या पर बम्पर बहाली निकाली गई है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने रविवार को दो प्रतियोगिता परीक्षाओं का विज्ञापन प्रकाशित कर दिया है। इनमें Jharkhand पैरामेडिकल संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 तथा Jharkhand तकनीकी विशिष्ट योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 शामिल है। बता दें, पहली प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से कुल 2532 तथा दूसरी परीक्षा के माध्यम से चार सौ बानवे पदों पर नियुक्ति होगी। इसी तरह कुल 3024 पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू हुई है। तकनीकी पदों में 308 पद प्रखंड कृषि पदाधिकारियों के हैं। वहीं पैरामेडिकल संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए 23 जनवरी से 22 फरवरी तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे, जबकि 26 फरवरी तक परीक्षा शुल्क का भुगतान होगा। वहीं 28 फरवरी तक फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड होगा। इसी तरह तकनीकी विशिष्ट योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने के लिए 16 जनवरी से 15 फरवरी तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। वहीं 17 फरवरी तक परीक्षा शुल्क का भुगतान होगा, जबकि 19 फरवरी तक फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड होगा। बता दें, Jharkhand पैरामेडिकल प्रतियोगिता परीक्षा में राज्य के सरकारी अस्पतालों में अनुबंध पर काम करने वाले पैरामेडिकल कर्मियों को अधिमान्यता दी जाएगी। आज से घर घर बटेगा अयोध्या राम मंदिर पूजित अक्षत। अयोध्या के नवनिर्मित मंदिर में भगवान श्री राम 22 जनवरी को विराजेंगे। उस दिन अयोध्या में होने वाले भव्य उत्सव व अनुष्ठान की प्रतीक्षा पूरे देश कर रहा है। देश के लाखों मंदिरों में इस अवसर पर विशेष पूजा अनुष्ठान आदि के कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। दूसरी ओर अयोध्या के आयोजन में शामिल होने के लिए आरएसएस, विहिप और संघ के सभी समविचारी संगठनों के कार्यकर्ता घर घर जाकर लोगों को निमंत्रण देने 1 जनवरी से निकलेंगे। कार्यकर्ता अयोध्या से लाए गए श्री राम मंदिर में पूजित अक्षत और नवनिर्मित राम मंदिर की तस्वीर भेंट कर लोगों को न्योता पहुंचेंगे और 22 जनवरी के बाद अयोध्या पहुंचकर भगवान राम के दर्शन करने का आह्वान करेंगे। न्यू ईयर पर घूमने अवश्य जाए, प्रशासन ने कही खास बात। नौ बरस पर राजधानी में जश्न का माहौल रहेगा। इस दिन रांची के पिकनिक स्पॉटों जैसे डैम, पार्क और जलप्रपात वाले क्षेत्रों के अलावे धर्म स्थलों में भी लोग एकत्र होंगे। आप इस स्थलों पर घूमने अवश्य जाए, क्योंकि मंचलों पर प्रशासन का पहरा भी रहेगा। इस दौरान यदि पकड़े गए तो जेल भी जा सकते हैं। बता दें, राजधानी के प्रमुख चौक चौराहों सहित उनसठ पिकनिक स्पॉटों पर 31 दिसंबर से 7 जनवरी तक विशेष नजर रखने के लिए दंडाधिकारी और पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की गई है। कुल 1500 पुलिस बल लगाए गए हैं। रास्ते में भी जगह-जगह पुलिस बलों की तैनाती रहेगी। साथ ही पीसीआर लगातार गश्ती पर रहेंगी।
Jharkhand में नए साल में तीस हजार शिक्षक होंगे बहाल। Jharkhand में वर्ष 2024 नियुक्ति का साल होगा। इस वर्ष करीब तीस हजार शिक्षकों को नियुक्ति पत्र मिलेंगे। जनवरी से ही इसकी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और मार्च तक नियुक्ति पत्र बांट दिए जाएंगे। बता दें, राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में छब्बीस हजार एक सहायक आचार्यों की नियुक्ति की प्रक्रिया चल रही है। इसकी लिखित परीक्षा 12 जनवरी से 31 जनवरी तक होनी है। इसके परिणाम लोकसभा चुनाव के पूर्व मार्च तक जारी कर दिए जाने की संभावना है। इसके बाद नए शैक्षणिक सत्र से प्रारंभिक स्कूलों को छब्बीस हजार एक शिक्षक मिल जाएंगे। वहीं दूसरी ओर प्लस टू स्कूलों में इकतीस सौ बीस स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों को जनवरी से नियुक्ति पत्र मिलने लगेगा। लिखित परीक्षा के बाद दिसंबर से ही सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। कोहरे के साथ होगी नए वर्ष की शुरुआत। Jharkhand में सोमवार को सुबह ठंड के साथ घना कोहरा छाए रहेगा। पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और खूंटी के साथ पश्चिम बंगाल से सटे जिलों में कुहासा गहराएगा। इससे इन जिलों में सुबह कनकनी बढ़ेगी। मौसम विभाग के अनुसार 2 जनवरी से राजधानी समेत राज्य के अधिकांश जगहों पर बादल छाए रहेंगे और हल्की बारिश होगी। इसके बाद लगातार तीन दिनों तक हल्की बारिश होने के आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार रविवार को हजारीबाग सबसे ठंडा रहा। वहीं यहां न्यूनतम तापमान 7.1 डिग्री व अधिकतम तापमान 20.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। राज्य के कई हिस्सों के पारा में उतार चढ़ाव देखा गया है। Jharkhand के छब्बीस हजार पीडीएस डीलर आज से हड़ताल पर रहेंगे। राज्य के छब्बीस हजार पीडीएस डीलर जन वितरण प्रणाली के दुकानदार सोमवार से हड़ताल पर जाएंगे। Fair price shop dealers association ने इसकी घोषणा की है। बता दें, दस सूत्री मांगों के लिए डीलर आंदोलन कर रहे हैं। एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष ज्ञानदेव झा ने बताया है कि 24 जिलों में पीडीएस केंद्र इस दौरान बंद रहेंगे। सरकार के बार बार के आश्वासन के बाद भी पीडीएस डीलरों की मांगें पूरी नहीं हुई है। पीडीएस डीलरों के आंदोलन पर जाने से आम लोगों को परेशानी होगी। अनिश्चितकालीन हड़ताल से लोगों को खाद्यान्न संबंधी समस्याएं आ सकती है। बता दें कि हड़ताल देशव्यापी है, ऐसे में देश भर में इसका असर देखा जाएगा। आज फौजदारी दरबार में एक लाख श्रद्धालुओं की भीड़ जुटने की संभावना। नौ वर्ष 2024 के स्वागत में बाबा फौजदारी नाथ के दरबार में तैयारी शुरू हो गई है। नौ वर्ष के अवसर पर एक लाख से अधिक श्रद्धालुओं के पहुंचने की संभावना है। श्रद्धालुओं को सुविधा पूर्वक पूजा अर्चना कराने के लिए मंदिर प्रबंध सजग है। पूर्वोत्तर राज्य के विभिन्न राज्यों से श्रद्धालुओं की भीड़ पहुंचना शुरू हो गया है। रंग बिरंगी फूलों से संपूर्ण मंदिर प्रांगण को सजाया जा रहा है। मंदिर प्रभारी सह नपंग प्रशासन आशीष कुमार ने बताया है कि नौ वर्ष को देखते हुए मंदिर प्रबंध द्वारा साढ़े तीन बजे से ही मंदिर गर्भगृह में सरकारी पूजा के बाद श्रद्धालुओं के लिए गर्भगृह का पट खोल दिया जाएगा।
नए साल में कांग्रेस सांसद गीता कोड़ा की भाजपा में शामिल होने की संभावना। चाईबासा से कांग्रेस सांसद गीता कोड़ा की भाजपा में शामिल होने की संभावना तेज हो गई है। पार्टी से जुड़े सूत्रों के मुताबिक नए साल पर 17 जनवरी को गीता कोड़ा की भाजपा में शामिल होने की चर्चा है। इसके लिए प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने प्रारंभिक बातचीत और केंद्रीय नेतृत्व की सहमति ले ली है। पार्टी में शामिल होने का कार्यक्रम चाईबासा में ही आयोजित करने की संभावना है। इसके साथ ही दूसरी पार्टियों से जुड़े कुछ अन्य नेताओं को भी रांची या उनके क्षेत्र में भाजपा में शामिल कराया जाएगा। अनोखी बस जिसमें चलती है कंप्यूटर क्लास, बच्चों को मिल रहा लाभ। स्वामी विवेकानंद का कहना था कि यदि बच्चे स्कूल नहीं जाए तो स्कूल को बच्चों के पास पहुंचा देना चाहिए। इसी ध्येय वाक्य को लेकर गाँव में बच्चों को शिक्षित करने के लिए प्रारंभ एकल अभियान अब ग्रामीणों को डिजिटल साक्षर भी कर रहा है। बता दें, कंप्यूटर से सुसज्जित बसें गांव-गांव घूमकर लोगों को डिजिटल रूप से साक्षर कर रही है। एकल ऑन व्हील जहां पहुंचती है वहां कंप्यूटर सीखने के इच्छुक बच्चे, युवा, बुजुर्ग व महिलाओं का उत्साह देखने बनता है। बसों के साथ चलने वाले प्रशिक्षक पूरा समय देकर और एक स्थान पर कई दिनों तक कैंप लगाकर लोगों को कंप्यूटर का प्रारंभिक ज्ञान देते हैं। साथ ही उन्हें सीखने का भरपूर अवसर और माहौल प्रदान करते हैं। बस के अंदर चलने वाली यह अनोखी कक्षा घर घर कंप्यूटर ज्ञान बांट रही है। बता दें, वर्ष 2015 में Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम के करंजो से आरंभ की गई यह योजना आज 20 राज्यों में संचालित है। इसके तहत अब तक बत्तीस हजार लोगों को कंप्यूटर साक्षर किया जा चुका है, जबकि 2024 में बयालीस हजार से अधिक लोगों को साक्षर करने का लक्ष्य रखा गया है। बिजली बिल बकायेदारों की खैर नहीं, विभाग उठाने जा रहा बड़ा कदम। नए साल 2024 में बिजली बकायेदारों की खैर नहीं, सभी बकायेदारों पर सर्टिफिकेट केस करने की तैयारी हो चुकी है। मानगो विद्युत डिवीजन के तहत एक सौ बहत्तर वैसे बिजली उपभोक्ता जिनका बिजली बिल बकाया है, बकाया जमा करने की नोटिस देने के बावजूद जमा नहीं कर रहे, ऐसे बिजली उपभोक्ताओं को चिन्हित कर सर्टिफिकेट केस किया जा रहा। सर्टिफिकेट केस करने के लिए एक सौ बहत्तर बकायेदारों की सूची तैयार हो गई है। गिरिडीह से गोवंश लदे 11 पिकअप वैन जब्त, पांच ड्राइवर गिरफ्तार। वर्ष 2023 के अंतिम दिन मवेशी तस्करी के खिलाफ जिला पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस अधीक्षक दीपक कुमार शर्मा के नेतृत्व पर अहिल्यापुर थाना प्रभारी अमरजीत सिंह के नेतृत्व में रविवार तड़के करीब तीन बजे दुल्हडीह मोड़ पर वाहन जांच अभियान चलाकर मवेशी लदे 11 पिकअप वैन को पुलिस ने जब्त किया है। इन सभी 11 वाहनों में क्रूरतापूर्वक पशुओं को लादकर तस्करी की जा रही थी। जब्त वाहन समेत मुक्त कराए गए मवेशियों को अहिल्यापुर थाना परिसर लाया गया। पकड़े गए वाहनों में कुल तिहत्तर गोवंशी लदे थे। इनमें बत्तीस दुधारू गाय और पांच बैल समेत उनतीस गायों के बछड़े भी थे। पुलिस ने बताया कि पशु चिकित्सक द्वारा जांच किए जाने के बाद सभी पशुओं को गौशाला भेज दिया गया है।
चाईबासा में बीजेपी की हुई अहम बैठक। सिंहभूम लोकसभा सीट सहित झारखंड की 14 सीटों पर जीत के लक्ष्य तय किया गया है, जिसमें 2024 में 400 पार के अभियान को सफल बनाया जा सके। ये बातें चाईबासा में रविवार को आयोजित प्रदेश पदाधिकारी, जिला प्रभारी व जिला अध्यक्षों के साथ हुई समीक्षा बैठक के बाद राज्यसभा सदस्य और भाजपा के प्रदेश प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने कही है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में देश विकास की नई ऊंचाइयों पर चल रहा है। इस अभियान को बढ़ाते हुए 2024 में 400 पार के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए झारखंड प्रदेश के प्रभारी, जिला प्रभारी व जिला अध्यक्षों के साथ चुनाव की रणनीति तय की गई। इससे सिंहभूम लोकसभा सीट एक समय भाजपा के पास थी। नए साल पर पर्यटकों के स्वागत को तैयार झारखंड का पतरातू डैम। नए साल 2024 को लेकर रामगढ़ के पतरातू लेक रिसोर्ट पर पिकनिक मनाने वालों की भीड़ बढ़ने लगी है। सैलानियों से पतरातू लेक रिसोर्ट व पिकनिक स्पॉट गुलजार हैं। गुजरते साल 2023 की विदाई व नए साल के स्वागत के लिए लोग काफ़ी उत्साहित हैं। डैम पर बनाए गए लेक रिसोर्ट, पलानी वाटरफॉल, मां पंचवाहिनी मंदिर सैलानियों का पसंदीदा स्थल बन चुका है। नौ वर्ष की छुट्टियों में यह स्थान सबसे अधिक गुलजार रहता है। तीन ओर से ऊंची पहाड़ियों से घिरा पतरातू डैम व पलानी झील लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करते हुए पर्यटकों का मन मोह लेता है। पलानी झील चारों तरफ से जंगलों और पहाड़ों से घिरा हुआ है। काफी ऊंचाई से गिरता झरना पर्यटकों का काफी आकर्षित करता है। खरसावां गोलीकांड शहीद स्थल पर दी जाएगी श्रद्धांजलि। झारखंड के खरसावां गोलीकांड की बरसी 1 जनवरी 2024 को है। इसे लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए हैं। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, सीएम हेमंत सोरेन व केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा समेत बड़ी संख्या में लोग शहीद स्थल पर वीर शहीदों को नमन करेंगे। बता दें, खरसावां गोलीकांड के शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन 1 जनवरी को सुबह करीब साढ़े दस बजे सड़क मार्ग से खरसावां शहीद पार्क पहुंचेंगे और शहीद बेदी पर श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। वहीं इस दौरान केंद्रीय कृषि व जनजातीय कल्याण मंत्री अर्जुन मुंडा भी मौजूद रहेंगे। इसके बाद खरसावां के गोंदपुर मैदान में भारत सरकार की कृषि व कृषक कल्याण मंत्रालय की ओर से आयोजित होने वाले किसान समागम में शिरकत करेंगे। झारखंड के बूथों पर उपलब्ध जरूरी न्यूनतम सुविधाओं का होगा सोशल ऑडिट। झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार के निर्देश और पहल पर लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर राज्य के सभी मतदान केंद्रों पर जरूरी न्यूनतम सुविधाओं की उपलब्धता सुनिश्चित कराने की कवायद शुरू कर दी गई है। दरअसल वर्तमान में झारखंड के मतदान केंद्रों में जरूरी न्यूनतम सुविधाओं की स्थिति क्या है, इसे लेकर सोशल ऑडिट स्टेट यूनिट की मदद से थर्ड पार्टी सोशल ऑडिट कराए जाने का निर्णय लिया गया है।
देश में संभवतः यह पहला अवसर है जब निर्वाचन विषयों को लेकर स्वतंत्र सामाजिक अंकेक्षण कराया जा रहा हो। सामाजिक अंकेक्षण का कार्य फरवरी 2024 में पूरा हो जाएगा। इसके बाद कमियों को एक महीने के अंदर पूरा कर लिए जाने की योजना है। भारतीय मजदूर संघ के अधिवेशन में छह सौ तिरानवे रुपये न्यूनतम मजदूरी की मांग। भारतीय मजदूर संघ के दो दिवसीय अधिवेशन का रविवार को रांची में समापन हो गया। अधिवेशन में श्रमिक नेताओं ने कहा है कि श्रमिकों के साथ ही औद्योगिक संस्थानों व देश के हितों की रक्षा होनी चाहिए। सीबीओओ के महामंत्री नवीन कुमार सिंह ने कहा है कि मजदूर श्रमिक क्षेत्र के लोगों की अगर कोई सही नुमाइंदगी करता है तो भारतीय मजदूर संघ है। उन्होंने कहा है कि देश के श्रमिकों के साथ दूसरे देशों में काम कर रहे माइग्रेट लेबर के हितों का ख्याल रखना चाहिए। असंगठित क्षेत्र के लोगों के हितों पर हमारा खास फोकस रहेगा और उन्हें मुख्य धारा से जोड़ा जाएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फायदा मिल सके। मन की बात में पीएम मोदी ने Jharkhand के मंगलो गांव की सराहना। 31 दिसंबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात कार्यक्रम का प्रसारण देश भर में हुआ। साल के आखिरी मन की बात में पीएम मोदी ने Jharkhand के आदिवासी गांव का जिक्र किया और इसकी काफी सराहना की। प्रधानमंत्री ने कहा है कि बदलते हुए समय में हमें अपनी भाषाएं बचानी भी है और इसका संवर्धन भी करना है। इसी के साथ उन्होंने कहा, मैं आपको Jharkhand के आदिवासी गाँव के बारे में बताना चाहता हूँ। इस गांव ने अपने बच्चों को मातृभाषा में शिक्षा देने के लिए अनूठी पहल की है। Jharkhand के मंगलो गांव में बच्चों को कुड़ुख भाषा में शिक्षा दी जाती है। इस स्कूल का नाम है कार्तिक उरांव आदिवासी कुड़ुख स्कूल। इस स्कूल में 300 आदिवासी बच्चे पढ़ते हैं। नया एक्सीडेंटल कानून को लेकर टैंकर चालकों ने किया विरोध प्रदर्शन। केंद्र की मोदी सरकार द्वारा एक्सीडेंटल को लेकर बनाए गए कानून के विरोध में ऑल ड्राइवर कल्याण संघ के बैनर तले बोकारो जिले के राधानगर स्थित Bharat petroleum corporation limited depot के गेट के समक्ष टैंकर चालकों ने अपना विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान संघ के बोकारो जिला उपाध्यक्ष जियाउद्दीन ने कहा है कि हम सभी चालक हमेशा देश सेवा में उपलब्ध रहते हैं। कोविड काल के दौरान हम सभी चालकों ने आवश्यक सामग्रियों को देश के विभिन्न हिस्सों में पहुंचाने का काम किया। आज तक सरकार द्वारा हम चालकों के लिए कोई ऐसी व्यवस्था नहीं की गई जिससे हम चालकों का मनोबल बढ़े। दुर्भाग्यवश आज केंद्र की सरकार हम चालकों के लिए सड़क दुर्घटना होने पर 10 साल की सजा तथा 5 लाख मुआवजा का कानून ला रही है। महाराष्ट्र में दस्ताने बनाने वाली फैक्ट्री में लगी आग, छह की मौत। महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजीनगर जिले में रविवार तड़के दस्ताना बनाने वाली एक फैक्ट्री में आग लगने से कम से कम छह श्रमिकों की मौत हो गई। पुलिस के एक अधिकारी ने इसकी जानकारी दी है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने मारे गए छह लोगों के परिजनों को पाँच पाँच लाख रुपए बतौर मुआवजा देने की घोषणा की है। पुलिस ने बताया है कि वालूज औद्योगिक क्षेत्र में स्थित एक इकाई में देर रात करीब एक बजे आग लग गई। उन्होंने बताया कि घटना के वक्त तेरह कर्मचारी परिसर में सो रहे थे।
अधिकारी ने कहा, उनमें से छह की मौत हो गई, जबकि सात अन्य कारखाने के टीन की छत तोड़कर बाहर निकलने में कामयाब रहे। जमशेदपुर में 200 महिलाओं से 20 करोड़ की ठगी। मिनी फाइनेंस कंपनियों के एजेंटों ने जमशेदपुर के 200 महिलाओं से लगभग 20 करोड़ रुपए की ठगी कर ली है। इन महिलाओं के दस्तावेज लेकर उनके नाम पर लोन लिया गया। लोन की रिकवरी के लिए जब विभिन्न बैंक व मिनी फाइनेंस कंपनियों के अधिकारियों ने दबाव बनाना शुरू किया, तब जाकर महिलाओं को ठगी का पता चला है। बता दें, पिछले पंद्रह दिनों में 200 महिलाओं ने अलग अलग थाना में इसकी शिकायत की है, जिसके बाद जांच का आदेश दिया गया। मानगो आजाद बस्ती की आसमा खातून ने बताया है कि बंधन बैंक से फोन आया कि उसके नाम पर एक बार एक लाख और दूसरी बार सत्तर हजार का लोन लिया गया है। धन्यवाद।